नमस्ते दोस्तों, आज हम पालक पनीर बनाएँगे बिल्कुल सिंपल तरीके से, जो आप लोगों को बहुत ज़्यादा ये तरीका पसंद आएगा। बनाने में बहुत ही आसान है। उसके लिए सबसे पहले पालक को काट लिया था। पालक ऐसे नहीं काटनी है, बस उसके पत्ते ही निकालने हैं। पहले हम इसका सकपहिता बनाना चाह रहे थे, लेकिन बाद में प्लान चेंज हो गया तो पालक पनीर बनाने की सोच लिया। तो उसके लिए सबसे पहले पालक को काट के अच्छे से धो लिया है। अब इसमें थोड़ा सा प्याज डाल दिया है काट के, थोड़ी सी चीनी, टमाटर, लाल मिर्ची, बड़ी इलायची, दालचीनी, लहसुन, हरी मिर्च, अदरक, सारी चीज़ें डाल के अच्छे से बॉयल कर लेना है। थोड़ा सा नमक भी डाल दिया था। देखिए अच्छे से पक चुका है। अब इसको ठंडा कर लेना है। इस तरह से बनाएँगे तो बहुत आसानी से बन जाती है पालक पनीर और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनती है। अब टमाटर के छिलके निकाल लेना है और जो खड़े मसाले डाले थे उनको भी निकाल लेना है। फ्लेवर सारा पानी में आ गया है। तेज़ पत्ता भी डाल दिया था। इस तरह से खड़े मसाले निकाल लेना है। काली मिर्च भी डाल दिया था। अब इसको पीस लेना है ठंडा होने के बाद। इस तरह से बनाएँगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी पालक पनीर बनती है और बहुत जल्दी बन भी जाती है। देखिए कितनी अच्छी प्योरी तैयार हो चुकी है। चीनी डालने से कलर नहीं जाता है और टेस्ट भी बढ़ जाता है सब्ज़ी का। सब्ज़ी बना लेना, उसके लिए कढ़ाई में हमने तेल डाल दिया है, गर्म हो चुका है। अब आधा के जी ये पनीर है छोटे छोटे पीसेज में काट लिया है। इसको फ्राई कर लेना है। फ्राई करने से बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है। देखिए बढ़िया फ्राई कर लेना है। अब इसको निकाल लेना है। निकाल के बढ़िया सा गर्म पानी में डाल देना है। पानी भी गर्म होने के लिए रख दिया था। थोड़ा सा नमक डाल देना है पानी में। इस तरह से बनाएँगे तो बहुत मुलायम पनीर हो जाती है, चीवी नहीं होती है। अब जीरा डाल देना है और हींग डाल देना है और वही पेस्ट डाल देना है और अच्छे से पका लेना है। अब मसाले डाल देना है, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर ज़्यादा नहीं डालना है। अब नमक डाल देना है, थोड़ी सी काश्मीरी मिर्च डाल देना है। अब अच्छे से चला देना है। अब इसको ढक के पका लेना है मीडियम आंच पे, जिससे बहुत अच्छे से मसाला पक जाएगा और पालक भी अच्छे से पक जाएगी। देखिए कितने अच्छे से पक चुका है, तेल भी अलग हो चुका है। अब इसमें पनीर डाल देना है और वही पानी डाल देना है। अभी पानी ज़्यादा लग रहा है, लेकिन जब पकाएँगे तो ये सोख लेगी और बढ़िया से ग्रेवी बन जाएगी। अब इसको 10 मिनट ढक के पका लेना है। देखिए पानी भी कम हो चुका है। अब इसमें थोड़े से मसाले और डाल देना है, जैसे कसूरी मेथी, पनीर मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला। अच्छे से मिक्स कर देना है और दो मिनट और पका लेना है ढक के।
देखिए परफेक्ट ग्रेवी तैयार हो चुकी है। अभी ये थोड़ी सी ठंडी होगी तो गाढ़ी हो जाएगी सब्जी। परफेक्ट हो चुकी है और कितनी अच्छी पनीर बनके तैयार हो चुकी है। अब थोड़ा सा देसी घी डाल देना, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है पनीर में। बाद में डालना है। देखिए कितना अच्छा कलर भी आ चुका है। इस पनीर को रोटी, पराठा, चावल के साथ सर्व करिए, बहुत टेस्टी लगती है। एक बार ज़रूर बनाइएगा पनीर इस तरह से। आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको अपना कीमती।